Hello friends, welcome from dream fantesy and आज हम एक्सप्लेन करेंगे हैदराबाद वर्सेस कोलकाता एंड खासकर Grand Picks के लिए कि ग्रैंड कैसे जीते हैं एंड काफ़ी अमेजिंग रिकॉर्ड्स हैं ग्राउंड से रिलेटेड एंड पिच से रिलेटेड, ठीक है। तो खासकर हम लोग फोकस करेंगे ग्रैंड को लेकर, तो एक नोट डाउन जरूर करके चलना कि किन बड़े प्लेयर्स को हम लोग ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है ना। एंड क्योंकि जब बड़े प्लेयर्स को आप छोड़ेंगे तभी स्मॉल प्लेयर्स को ले सकते हैं, छोटे प्लेयर्स को, और जगह बनेगी और छोटे प्लेयर्स ही ग्रैंड जितवाते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपना एनालिसिस। तो चैनल पे नहीं हो तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। देखिए मैच है कलकत्ता हैदराबाद का, ठीक है। उन्नीसवां मैच है साढ़े सात पे ईडन गार्डन में। ईडन गार्डन मतलब के के आर थोड़ी सी फेवरेट होती है और ईडन गार्डन में हमेशा के के आर का रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा रहा, ठीक है। दोनों की पोजीशन देखा जाए तो एस आर एच सबसे सेकंड लास्ट पे हैगी और कलकत्ता लगभग सही पोजीशन पे फोर्थ रैंक पे, ठीक है। एक ही मैच आ रही है, तीन मैच से मैच है। अब देखते हैं हेड टू हेड कंपेयर कैसा रहता है दोनों के में, ठीक है। वीडियो थोड़ी सी फास्ट बनाऊंगा क्योंकि यानी अगले दिन दो मैच है तो थोड़े से स्पीड में काम होगा, एक और बनाना है फैंटेसी पे, ठीक है ना। ओवरऑल मैंने बोला था सिक्सटी परसेंट चांस के के आर के हैं और फोर्टी परसेंट एस आर एच के हैं, तो ऑब्वियसली के के आर थोड़ी ज़्यादा फेवरेट है एंड डोमिनेट भी एस आर एच ही करे, के के आर ही करेगी, ठीक है। टीम बनाना, देखिए तीन मैच हुए हैं दोनों के बीच में, तीन में दो मैच के के आर जीती, एक मैच एस आर एच जीती है, तो यहाँ से भी अपना स्टेट्स निकल रहा है के के आर का, ठीक है। टीम बनाना छः पाँच की, छः लेके चलेंगे अपन के के आर, पाँच लेके चलेंगे एस आर एच से, ठीक है। वेन्यू का देखा जाए तो ओवरऑल बहुत अच्छी बैटिंग सपोर्टिव पिच होती है, ग्राउंड भी छोटा आएगा, ठीक है। ओवरऑल बैटिंग सपोर्टिव पिच होगी, ग्राउंड छोटा है, पेसर्स का डोमिनेशन यहाँ पे हमेशा से ज़्यादा रहा है, ठीक है। शार्दुल ठाकुर का एक ही मैच हुआ है, अंठावन पॉइंट दिए हैं, और गुरबाज का एक ही मैच हुआ है और संतावन पॉइंट दिए, एक मैच रिंकू सिंह का छियालीस पॉइंट, ठीक है। रिंकू सिंह को हम लोग देखिए फर्स्ट इनिंग का टोटल एक सौ इकहत्तर, मतलब यहाँ पर रन बनते हैं, और एवरेज टोटल है एक सौ बासठ का, जो लग पिछले पाँच मैचों का मिला गया, ठीक है। अब, अब हम लोग इससे स्टेट से निकालेंगे किन बड़े प्लेयर्स को हम लोग ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बड़े प्लेयर्स को जब हम लोग ड्रॉप कराएंगे तभी हम लोग एक प्रॉपर टीम बना पाएंगे, ठीक है। क्योंकि कभी आप देख लेना हमेशा बड़े प्लेयर्स ही नहीं होते टीम में, है ना, छोटे प्लेयर्स होते हैं एंड बड़े प्लेयर्स कहीं ड्रॉप होते हैं जिसकी वजह से टीम सही बन पाती है, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले हम लोग विकेट कीपर सेशन से शुरुआत करेंगे। विकेट कीपर में तीन खिलाड़ी हैं जो सबसे ज़्यादा डोमिनेट करेंगे, एक गुरबाज है, हेनरी क्लासन है और एन जगदीशन है, ठीक है। अब देखिए तीन के तीन तो ड्रीम टीम में आएंगे नहीं, ये बात भी सही बात है। अब ड्रीम टीम में आएंगे कितने, ज़्यादा से ज़्यादा दो, ठीक है। हेनरिच क्लासन का पोजीशन थोड़ा सा डाउन है, मतलब ये उतरेंगे समथिंग पाँचवें नंबर पर बैटिंग करने, ठीक है। एंड गुरबाज है ओपनिंग के, ठीक है। एन जगदीशन भी सही टाइम पे मौका मिल रहा था KKR की तरफ से, एक मैच में उतारा भी गया था इनको ओपनिंग भी, ठीक है, बट उसका वो ज़्यादा फ़ायदा उठा नहीं पाए, ठीक है। तो इन दोनों अगर ये दोनों फिर से ओपनिंग आते हैं, खैर मुझे ऐसा लगता है कि एन जगदीशन को अब मौका नहीं मिलेगा और हो सकता है एक मैच में और मौका मिले, तो बट कीपरिंग यहाँ से गुरबाज ही करेंगे, ठीक है। तो गुरबाज एक अच्छी चॉइस बन जाते हैं, खासकर चेस करते टाइम पे, ठीक है। और फर्स्ट बैटिंग में भी अच्छी कर लेते, बट चेस अगर मैं क्या है थोड़ा स्पिन ड्यू के चांस बहुत ज़्यादा बन रहे हैं एंड जो शाम का मैच है वो ड्यू के पर्सपेक्टिव जा रहा है पूरा, ठीक है। तो आर गुरबाज 89% का सिलेक्शन परसेंटेज है, बंदा प्ले भी अच्छे से कर रहा है, ऐसी बात नहीं है। इसमें थोड़ा मैच में ये इंपॉर्टेंट रहेगा, जेसन रॉय आ सकते हैं, हो सकता है चांस बन जाए जेसन रॉय का भी, ठीक है। 89% का सिलेक्शन परसेंटेज है, 9% समथिंग 10% कैप्टन है और 8% के आसपास वाइस कैप्टन है। पिछले पाँच मैचेस में से देखा है तो चार मैचेस में ड्रीम टीम में कंसीडर हुआ है। सोचो बंदा मतलब लास्ट ही मैच था जो सही नहीं गया था गुजरात के खिलाफ, बाकी ओवरऑल बहुत अच्छा मैचेज आ रहा है, ठीक है। इस स्टेडियम में एक ही मैच प्ले करा, उसमें इक्यासी पॉइंट दिए हैं मतलब। और एक चीज़ और बताऊँ, एस आर एच पेसर्स के डोमिनेशन पे जाती है और इस बंदे को पेसर्स ज़्यादा अच्छे पसंद रहते, पेसर्स के खिलाफ ये ज़्यादा अच्छे से खेल पाता। जितनी तेज़ गेंद कराएगा, देखो उमरान मलिक हुए, टी नटराजन हुए, ठीक है, और भुवनेश्वर कुमार थोड़ी लहर आते हैं गेंद, तो उससे दिक्कत हो सकती है, बट बट अगर पेसर्स की बात आए तो ये बंदा पेसर्स अच्छा प्ले कर लेगा, ठीक है। हेनरिच क्लासन पाँचवें नंबर पर उतरेंगे, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा डाउन है, अगर टॉप ऑर्डर आप ड्रॉप करके चलो, देखिए पिछला मैच जो हुआ था उसमें राहुल त्रिपाठी एक अच्छी पारी खेले थे, ठीक है। तो मैं भी पहले से बोलता हूँ तो राहुल त्रिपाठी हमारे इस मैच में ड्रॉप होंगे एक तरफा, क्योंकि वो उतना है, हैवी नहीं कर पाते। देखिए इस टूर में भी एक ही मैच हुआ है, वो चार ही पॉइंट दी, बैटिंग ही नहीं आई थी उनकी लास्ट मैच में, ठीक है। तो हेनरिच क्लासन हमारे एक तरफा ड्रॉपिंग है पर्सनालिटी में चलेंगे, ठीक है। सही थोड़ा सा लाइट ड्यू थी, ठीक है। अब आता हमारा बेस्ट मैन सेक्शन। सबसे पहले राहुल त्रिपाठी चौरासी परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, जो कि इस मैच में हमारे एक तरफा ड्रॉपिंग होंगे। खासकर अगर ये कैप्टन वाइस कैप्टन तो सोचना भी मत, अगर आपको ज़्यादा रिस्क लेना है चौरासी परसेंट हेड टू हेड में तो आप पिक कर लें केवल, बस काफ़ी है इतना। कैप्टन एंड वाइस कैप्टन बिल्कुल नहीं बनाना है हम लोग को राहुल त्रिपाठी को, ठीक है। लास्ट तीन मैचेस में से देखा जाए तो आईपीएल के तो दो मैच में ड्रीम टीम में आ गए हैं, चौरासी परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, तो इसी दो को देख के अपन बोल रहे हैं कि पिक कर सकते केवल, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाना है। दोनों मैच ओपोनेंट के खिलाफ खेला तो हर मैच में समथिंग तिरसठ पॉइंट दिए, जो ठीक होते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। नीतीश राणा कप्तान है, पहले अच्छी पारी खेलते थे, कप्तान के बाद थोड़ा सा सिनेरियो इनके बदल गए। बहत्तर परसेंट सिलेक्शन परसेंटेज है और ओवर अभी नहीं कराया, बट हाँ पोजीशन बहुत अच्छी है और इनका भी एक हिसाब किताब चलता है, एक मैच में आते हैं एक मैच में नहीं, तो लास्ट मैच इनका बहुत अच्छा था, सड़सठ पॉइंट दिए थे। और KKR का होम ग्राउंड है तो हो सकता नीतीश राणा अच्छा परफॉर्म कर जाए, बाकी आप ड्रॉप भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, इनको हम लोग ड्रॉप भी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बहत्तर परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, अगर ये बंदा चला गया तो हम लोग को बहुत फेवर दे देगा, ठीक है, क्योंकि ओवर तो कराना नहीं है। रही बात बैटिंग की, तो बैटिंग भी देखिए रिंकू सिंह लास्ट पारी जिनकी थी वो इस टूर्नामेंट की सबसे अच्छी पारी थी और मुझे ऐसा लगता है वो टूर्नामेंट की सबसे अच्छी पारी इनकी हो गई। एक पारी और अच्छी देखने मिलेगी जो हाफ इसके लेवल की होगी, दो तीन छक्कों वाली, ठीक है। तो सत्तावन परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है। इस मैच में हमारे ड्रॉप होंगे रिंकू सिंह एंड ड्रॉप करके चलेंगे। ओपोनेंट के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड ख़राब है, नौ पॉइंट ही दिए हैं इनने, ओपोनेंट के अगेंस्ट एक ही मैच खेला है, तो वो इसमें इस हिसाब से भी हम लोग ड्रॉप करके चलेंगे, ठीक है। मयंक अग्रवाल, अगर आप राहुल त्रिपाठी को ड्रॉप करना है तो मयंक अग्रवाल की एक सही जगह बन जाती है, ठीक है। लेकिन मयंक अग्रवाल का एक हिसाब किताब चलता है कि इस स्टेडियम में एक मैच खेला है और उस स्टेडियम में केवल चौदह पॉइंट दिए हैं, तो मतलब इस स्टेडियम में इनकी दाल बिल्कुल नहीं गलती है। और एक मैच में ये अच्छा चलते, एक में नहीं चलते, एक में ड्रीम टीम में कंसीडर हुए, फिर एक में नहीं हुए, फिर एक में हो गए, इस हिसाब से इसको ड्रॉप कर सकते हैं। लेकिन राहुल त्रिपाठी और मयंक अग्रवाल में से किसी एक को ही पिक करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन दोनों में से बचना है, ठीक है। पिक कर सकते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन बचना है, ठीक है। वेंकटेश अय्यर, ये बंदा बहुत अच्छे से है, क्या पता क्यों इसको प्रॉपर जगह नहीं दे रहा है। एंड लास्ट मैच में तो बहुत ही शानदार एक सौ उन्नीस पॉइंट दिए हैं, ठीक है। इससे पहले भी सैंतालीस पॉइंट दिए थे, ठीक है। इक्यावन परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, लेकिन हम लोग वेंकटेश अय्यर के साथ रिस्क लेंगे ड्रॉप करने का। अगर आप गुरबाज को ले रहे हो तो आप वेंकटेश अय्यर को ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। तो फिर आप नीतीश राणा को पिक कर लेना, ठीक है। जिस सिनेरियो लेके चलना। इस स्टेडियम में इसका रिकॉर्ड खराब है क्योंकि एक मैच में सात ही पॉइंट दिए, एक मैच खेला सात पॉइंट दिए, और ओपोनेंट के अगेंस्ट भी देखा जाए तो दो मैच खेले हैं और सोलह पॉइंट दिए हैं एक मैच में, ठीक है। तो समथिंग दोनों तरफ से रिकॉर्ड खराब चल रहा है, तो इस चक्कर में हम लोग उनको ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो पिक कर लें, कैप्टन वाइस कैप्टन से बचे। हेनरी ब्रुक तो बहुत ख़राब फॉर्म से, पता नहीं चल रहा है क्या क्यों कैसे इनको खुद, क्योंकि विदेशी लोग जो रहते हैं ना, जैसे वार्नर हुए, बटलर हुए, इन लोग को इतना टाइम हो गया और इंडिया में खेलते खेलते इनकी प्रैक्टिस इतनी हो गई कि लोग को रम गए हैं अभी। बट ये न्यू है हेनरी ब्रुक, हाँ अभी दो सीजन और लगेंगे पिच समझने के लिए। ये पेसर्स डोमिनेशन की पिच के खिलाड़ी हैं, स्पिन पर नहीं खेल पाता, ठीक है ना। मनदीप सिंह को मौका नहीं मिलेगा, ये बात भी याद रखें, ठीक है। यहाँ कुछ नहीं है। अब आता है ऑलराउंडर सेशन, ठीक है। मयंक अग्रवाल, सॉरी सुनील नारायण, ठीक है। ये बंदा ट्रंप कार्ड है, इसको आप आंख बंद करके भी रख सकते हैं क्योंकि चार ओवर मिलते हैं इसको, ठीक है। थोड़ी सी अगर इसको प्रॉपर बैटिंग आने लगे तो ये बंदा अच्छी सी बॉलिंग भी, सॉरी बैटिंग भी कर सकता है, ठीक है ना। तो ये हमारे मस्ट पिक होंगे क्योंकि जहाँ भी विकेट की ज़रूरत पड़ती है और फर्स्ट बॉलिंग अगर आ गई, फर्स्ट बॉलिंग अगर KKR की आई तो हम लोग इनको ज़रूर लेके चलेंगे, ठीक है ना। और चेज़ भी करते टाइम भी अच्छा काम कर सकते हैं। अगर आप नीतीश राणा को और रिंकू सिंह को ड्रॉप कर रहे हैं तो आप जा सकते हैं, ठीक है। तो सुनील नारायण हमारे मस्ट पिक होंगे और जाएंगे हम लोग इनको लेकर, ठीक है। एडम मार्करम बॉलिंग नहीं करा रहा है, बल्लेबाजी कर रहे हैं, बल्लेबाजी की थोड़ी टेक्निकल खेलते हैं तो थोड़ा सा एक लेके चलना, ठीक है, क्योंकि बॉलिंग के बहुत सारे ऑप्शन इनके पास, बॉलिंग वॉशिंगटन सुंदर तक को तो पूरी बॉलिंग नहीं करा रहे तो बाकी क्या, ठीक है ना। हाँ ये थर्ड डाउन उतर जाएंगे, चार चौथे नंबर पर उतर जाएंगे, तो इस चीज़ को लेके चलना। एक मैच इनका अच्छा जाता है, एक मैच ख़राब जाता तो लेकिन जिम्मेदारी से खेलते बंदे तो पिक कर सकते, केवल कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं, ठीक है ना, क्योंकि किसी दिन वो एक दिन अच्छी बॉलिंग भी करा के जाएंगे और दो तीन विकेट लेके चालीस रन मार के जाएंगे और आपको अखर जाएंगे, ठीक है ना। तो आप पिक कर सकते हो, लेकिन हाँ कैप्टन वाइस कैप्टन से बचे।
एम जैक्सन, ये बंदा बहुत अच्छा है, लास्ट मैच में प्रॉपर बॉलिंग करवाई थी इससे। अगर ये बंदे को मिला के छः बॉलर होते हैं तो आप बिल्कुल इस बंदे को पिक कर लें, और छः बॉलर हो गए तो बहुत अच्छा काम कर देगा हमारा ये, ठीक है। तो आप पिक कर सकते हैं। और जितनी बार ये प्ले करा, फिर लास्ट मैच प्ले करा था अठहत्तर पॉइंट दिए थे, और ये ट्रंप कार्ड साबित होते हैं जैसे, ठीक है। अब आते हैं आंद्रे रसल, बिल्कुल फॉर्म में नहीं है, बॉलिंग नहीं करा रहा तो बिल्कुल डाउन है, ठीक है। हाँ, चेस करते टाइम अगर ब्रे हैं और सेकंड इनिंग हो, चेस करते में ब्रे हैं तो चांस चाहे पिक कर सकते हो, केवल पिक करना, कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल नहीं, क्योंकि वो बॉलिंग नहीं करा रहे हैं, ठीक है। इस स्टेडियम में इनका रिकॉर्ड ख़राब है, एक ही मैच खेला है और दो पॉइंट पे आउट हो गए थे। बट इनको एस आर एच बहुत पसंद है क्योंकि एस आर एच में हमेशा से फास्ट बॉलर रहे और फास्ट बॉलर को ये वेस्ट इंडीज़ वाले हुए बहुत अच्छे से खेल लेते हैं, तो ये चीज़ आप लेके चलें। नीतीश राणा वगैरह को ड्रॉप मारें तो इनकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी, ठीक है ना। तो आप पिक करके चल सकते हैं दोनों वेस्ट इंडीज़ इनको, तो ये फेवर दे देंगे आपको, ठीक है। वॉशिंगटन सुंदर एक आध ओवर करा रहा है, बैटिंग कुछ आ नहीं रही है, ठीक है, तो कोई इंपॉर्टेंस इनकी नहीं बचती। लास्ट मैच में देखो नौ पॉइंट पे सिलेक्शन परसेंटेज आ गया, तो आप पिक करके भी ना चलें, इनको आप कैंसिल कर दें, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। जिन प्लेयर्स को हम लोग ड्रॉप कर रहे हैं तो उनको ड्रॉप ही करेंगे एवरी टीम से, और फिर जिनको पिक करेंगे तो उन्हीं को कॉम्बिनेशन में लेकर टीम बना के चलेंगे, ठीक है। ये मेथड हो गई हमारी फोर बाई फोर मेथड, जो आप जानते होंगे। फोर बाई फोर की बहुत अच्छी मेथड है Grand League लगाने की, आप नहीं जानते तो प्ले लिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब आता है हमारे bowling session. Umran Malik, pacers का हमेशा डोमिनेशन रहा है ईडन गार्डन में, ठीक है। अब देखिए इस ये एक मैच में ग्रैंड टीम में आए, एक में नहीं आए, एक में आए, प्ले करेंगे, बिल्कुल मैच प्ले करेंगे। चौहत्तर इस, इस ओपोनेंट के इनको पसंद है के के आर, हर मैच में समथिंग पचहत्तर पॉइंट दिए हैं के के आर के अगेंस्ट, मतलब तीन विकेट लेके जाते हैं तो हम लोग कल लेके चलेंगे इनको, ठीक है, जरूर। वरुण चक्रवर्ती, अब वरुण चक्रवर्ती क्या है, देखिए इससे पहले के मैच में एक सौ अंठावन पॉइंट दिए थे, पिछले मैच में उन्होंने एक तरफा ड्रॉप कर दिया था और बहुत फेवर के गए थे माइनस टू, क्योंकि हमने शार्दुल ठाकुर और इन दोनों को ड्रॉप करा था, ठीक है। तो बिल्कुल माइनस टू पॉइंट, तो इस मैच में भी हमारे ये ड्रॉपिंग होंगे क्योंकि पेसर्स का डोमिनेशन इस ग्राउंड पे रहता है, स्पिनर्स का इतना नहीं रहता, ठीक है। मयंक मार्कंडे, ये पिछले मैच में 142 पॉइंट देखे गए, बट इस मैच में हमारे ड्रॉपिंग होंगे, ये बात याद रख लेना आप, ठीक है। जो कंडीशन वरुण चक्रवर्ती की थी स्पिनर्स हो गए वही इनकी होगी, ठीक है। ज़्यादा ज़्यादा आ जाएंगे और कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। भुवनेश्वर कुमार गेंद लहराते हैं पेस के साथ, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा रिदम जरूर बनाने का। तीस परसेंट सिलेक्शन परसेंटेज है। जीएल में आप जीएल में ट्रम्प कार्ड के तौर पे पिक कर सकते हैं, ओनली पिक करना, कैप्टन वाइस कैप्टन से बचें, ठीक है। लॉकी फर्गूसन बहुत पिटाई हुई इस मैच में, बिठा नहीं मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। विकेट भी लेके नहीं गया वो, अपने दो पॉइंट और का बाकी बहुत तगड़ी लेवल की पिटाई हुई। हाँ, लेकिन ये बंदा बैक करता है, ये बात याद रखना, अगर ये खेला तो बिल्कुल आप जरूर लेके चलना, ठीक है। उमेश यादव नहीं, टी नटराजन, हाँ टी नटराजन डिज़र्व करता है, ऐसी बात नहीं है, बट इसको प्रॉपर बॉलिंग के चांसेस नहीं मिले सही पोजीशन पे, ठीक है। इनसे ओवर निकलवाने की कोशिश की जा रही है, इस वजह से ये ओवर निकाल रहे हैं, ठीक है। ये हमारे पिक्स है, मैंने आपको बता दी कि हम लोग किन बड़े प्लेयर्स को ड्रॉप करेंगे, ठीक है। उनको ड्रॉप करेंगे तभी आप जीएल बना पाएंगे, अदरवाइज़ नहीं बना पाएंगे, ठीक है। अब हम लोग बनाते हैं अपनी हेड टू हेड की टीम, ठीक है। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल कर लीजिए एंड बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिए, ठीक है। एंड अभी एक बहुत अच्छी वीडियो ला रहे हैं जो ड्रीम इलेवन टीडीएस से रिलेटेड है कि हम लोग विदाउट टी डी टी डी एस के साथ ही ड्रीम इलेवन को कैसे बेनिफिट बना सकते हैं। एंड एक माई टीम इलेवन से रिलेटेड, क्योंकि माई टीम इलेवन बहुत अच्छा बोनस दे रही है, ड्रीम इलेवन बोनस बिल्कुल नहीं दे रहा, तो हम लोग वो गलती नहीं करेंगे कि बोनस के साथ खेलना है कि ड्रीम इलेवन से ही खेलना है, कोई अटकी वाला काम नहीं है यहाँ पर ड्रीम इलेवन का, ठीक है ना। बोनस दोगे तो प्ले करेंगे, अदरवाइज़ नहीं करेंगे। जब मुझे उनचास की लीग लगानी है तो मुझे दूसरी पे लगाऊंगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले गुरबाज, गुरबाज के बाद यहाँ से हम लोग सुनील नारायण को लेंगे, आंद्रे रसल को लेंगे और एडम मार्करम को लेंगे। पेसर्स का डोमिनेशन है, अगर आप नीतीश राणा को ड्रॉप करें और रसल को पिक करें तो शार्दुल ठाकुर को ड्रॉप, अगर साल इसको रसल को ड्रॉप कर रहा हो तो आप शार्दुल ठाकुर को ले लो, अगर नहीं ले रहा हो तो आप पिक कर सकते हैं, ठीक है। दो में से मतलब इन दो में से एक को ही लेना, ठीक है। यहाँ मैं मयंक अग्रवाल को लूँगा और नीतीश राणा को लूँगा, ठीक है। रिंकू सिंह हमारे ड्रॉप होंगे, राहुल त्रिपाठी ड्रॉप होंगे। कल मुझे ऐसा लगता है कल जेसन रॉय को मौका मिलेगा और रसल को बैठा लेके, ठीक है। तो इन दो में से आप देखना कैसी कंडीशन रहती है। बाकी अभी आप सेफ जाना हो तो वेंकटेश अय्यर या फिर राहुल त्रिपाठी में से एक को जा सकते हैं, ठीक है। उमरान मलिक पेसर्स का डोमिनेशन रहेगा। कल मुझे लगता है कि लॉकी फर्गसन भी फिर से खेलेंगे, ठीक है। एंड पेसर्स का डोमिनेशन है तो उमेश यादव भी कुछ कर सकते हैं, ठीक है। टीम बनेगी छः पाँच की, आप पेसर्स एक्स्ट्रा लेके चलें तो यहाँ भुवनेश्वर कुमार या फिर टी नटराजन को बढ़ा सकते हैं, नहीं तो एक चाहे तो एक ऑलराउंडर सेशन से एम जैक्सन के साथ भी जा सकते हैं, ठीक है। तो ये बन गई छः पाँच की टीम। इसी टीम के साथ उतरेंगे हम लोग, जिसमें हमारे कैप्टन होंगे कैप्टन होंगे ऑब्वियसली सुनील नारायण, क्योंकि इनके एक दो विकेट पक्के ही रहते हैं, ठीक है। और वाइस कैप्टन के साथ जहाँ चाहें तो एडम मार्करम, नहीं तो आप क्या कहते मयंक अग्रवाल और राहुल त्रिपाठी में से एक के साथ भी किसी के साथ भी जा सकते हैं, ठीक है। मैं मार्करम के साथ जाना ज़्यादा पसंद करूँगा क्योंकि बंदा बहुत डिसेंट है और इसी टीम के साथ हम लोग उतरेंगे, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो बिल्कुल लाइक कर लें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।